हेलो गाइज जैसे कि हमने के लाश्ट बिलोग में बताया था कि जीजा जी का उपरेशन होना है तो कल उपरेशन होना है आज अस्पताल में बढ़ती होना तो हम सब लोग आब अस्पताल के लिए जा रहे हैं सब तयारी हो गई है और पापा जी ने गाड़ी दो दिये यजज़ी उधर बैटे हैं जल्दी कार में बैठके हम निकलने बाले हैं और आगे की अपडेट देते रहेंगे घर के सबी लोग जा रहे हैं तो सांग को मैं लोट कर आउंगा मेरे खाने के लिए दीडी मेरे लिए बना रही है यह देएकि दोस्तों आलू गाजर बना रह बनाऊंगा उनके यहां सब कुछ रोती लिया आँगा क्योंकि अभ मैं आकेले के लिए क्या रोटी बनाऊंगा वैसे बनाना तो मुझे खाना आता है यह अज लेकिन आकेले के चक्र में मैं बनाऊंगा नहीं यह हमेंसा ही मोवाइल चलाता रहता है इसकी बहुत जाद तो दोस्तों मैं भी तयार हो जाता हूं तो मैं भी तयार हो रहा हूं क्योंकि हमें जल्दी किना खता है कि sinking आपो बारिस का मोसम है, शुए से बारिस हो रही है, अब युदि राज़ भी हुए है, तो बारिस होगी, तो गई दूसरा मोझे कांगे, लेक मोझे गए मोझे गए मोझे दून के पाता हूं, दोस्ती, ये मोझे बहाद मितागे, तो बच्चों नहीं दूते मैं से, जल्दी निकलते हैं, तो गाई सिलेंडर के तम हो गया, जो मेरे नी खाना बंगा था, अभी अच्छानक सिलेंडर के तम हो गया, तो इसको मैं चेंज कर रहा हूं, दोस्तों, रेगुलेटर लगाने के बाद एक बार चेक कर लेना चाहिए, कि गैस लीग तो नहीं हो रही है, क्योंकि कई बार हम जल्दी जल्दी में रेगुलेटर लगा देते हैं, लेकिन चेक नहीं करते हैं, और गैस लीग हो रही होती है, तो दोस्तों, गैस लीग नहीं हो रही है, हम मैं जल्दी से ओवन ओन कर देता हूं, ठंड ज्यादा बढ़ गई है, और जीजा जी के साथ में पापा जी एस्पिताल में रहेंगे, तो पापा जी के लिए कंबल और जीजा जी के लिए थोड़े से कपड़े, हम कार में रख रहे हैं, और जो भी छोटा मोटा जरुट का समाने वो भी हम रख रहे हैं, और देखिए दोस्तों, पापा जी सुन्दर सुन्दर पोदों के बीच में बैठे हैं, पहले हम सब लोग निकल रहे हैं पापा जी 2-3 गंटे बाद सामके बागत हॉस्पिटल आएंगे और हॉस्पिटल में पापा जी ही रुकेंगे तो गाईज हम कासी पुरा गए हैं और अभी जीजा जी के घर पे रुके हैं क्योंकि यहां पर थोड़ा समान रखना है और बच्चे भी यहीं रुकेंगे और यह मा भी यहीं रुकेंगी कलो अपरेशन होगा तो बच्चों को यहीं देखेंगी बच्चों की देख रहेंगी और नमरता यहीं मा के साथ ही रुकेंगी खाना उना बनान के लिए और बच्चों की देख रहे के लिए अस्पताल में दीदी रहेंगी पापा रहेंगे बड़े वाली जी जा सकते हैं और मैं इनको अस्पताल छोड़के साम को बढ़ती करा करके बापस घर चला जाओंगा और सुबह को आ सकता हूं अग कल ऑपरेशन होता है तो कल जै अगरी साइड में ठंडी हवा चल रही है और हलकल की बारिष भी हो रही है तो बुनदावांदी में मैं भी भीग गया था तो मेरी तबियत भी थोड़ी सी नाजुक है थोड़ा बुखार सा हलका सा और खासी जुखाम भी है दोस्तों आप भी बचके रहें इस बारिष से जैसे मैंने बताया था कि बारिष में अगर भीग जाते हैं तो खासी जुखाम होना तो पक्का है थंड भी है तो बचके रहें दोस्तों और अभी सब लोग समान रखने के लिए जीजा के घर पे गए हैं और समान रखके तुरंत सब लोग अब अब अस्पिताल पहुचें जीजा को यह बैड मिल गया है जनरलबाद में है जीजा जीजा को हमने अडमिट करा दिया है और आब वो मैं घर के लिए निकल ला हूँ लगो गादे गंटा लगया था बैड मिलने में तो ब्लड काग जी कारेबाई होती है न कुछ काग इस थे जमा करने ते तो उसी में थोड़ी दियर लगी और मैं निकल ला हूँ घर के लिए बारिस रुख चुकी है और ये अस्पताल है दोस्तो मैं अस्पिताल से निकलाया हूँ और कापी तेज बारिश हो रही थी बहुत देर से हो रही थी तो मैं सोच रहता भारिश थोड़ी कम हो जाए यह रुख जाए तब ही निकलू तो जीजा तो एडविट हो गए है और मैं अब निकल लाँ घर के लिए पहले मैं जीजा जी के रोउम पर ही जाँगा, जो काशिप्रू में है उसके बाद घर निकल जाँगा सीधे दोस्तो आज संडे हैं और देखिए अभी बराथ के लिए कार चार रही है और या पूरी बराथ जा रही है आज बहुत ज़ाद सादिया हैं पता नहीं इन लोगों की सादिय का कैसा सुमूरत था कि आज सुबह से ही लगातार बारी सो रही है अब जाके थोड़ा सा मोसम खुला है तो देखे दोस्तों ये हमारे गाओं को जाने के लिए रास्ता है और इस समय बादल बने हुए हैं बारी सोने की संबाबना है इसलिए मोसम बहुत ही स्वाबना हो चुका है और दोनों तरब देखिए गरीन गरीन गहुं के खेत हैं बहुत ही सुन्दर लग रहा ये नजरा मुरदबाद से रामनगर के लिए जो हाईवे है उससे दो किलमेटर की दूरी पर हमारा ये गाउं परता है दोस्तों बताते चलें कि उत्रप्रदेश राज्ये के मुरदबाद जिले का ये आखरी गाउं है हमारा गाउं पीपल गाउं यूपी और उत्राखंड के बोर्डर पर है अब हमारे गाउं के बाद उत्राखंडी स्टार्ट हो जाएगा अभी हम जिस हॉस्पिटल से आ रहे हैं वो हॉस्पिटल कासिपूर सहर में है और कासिपूर सहर उत्राखंड में है दोस्तों अभी कुछ दिन पहले ही मैंने एक तेंदुवा वाली वीडियो अपने चैनल पर रहता था और इसी के जश्ट भगल वाले जो खेत थे बहां पर तेंदुवा पकड़ा गया था अगर आपने तेंदुवाली वीडियो नहीं देखिया तो आप हमारे चैनल पर बिजिट करकर तेंदुवाली वीडियो देख सकते हैं बहुती फणी और मज़ेदार वीडियो है क्योंकि जब गाउं में तेंदुवा आता है तो किस प्रकार से भगदर मचती है और कितने लोग इखटा हो जाते हैं देखने के लिए और ये देखे दोस्तों हमारे गाउं आ चुका है और हमारे गाउं का नाम है पीपल गाउं और देखे दोस्तों गाउं के सुरुआत में ही बहुत बड़ा तलाब है और इस तलाब में गाउं के लोग ही मचली पालते हैं ये देखिए तो दोस्तों देखिए अब मैं घर पर आ चुका हूँ और घर पर कोई नहीं है मैं अकेला हूँ सब लोग एस्पिताल के लिए जा चुके हैं पापाजी भी निकल चुके हैं और खाने के लिए दीदी बना दिया था खाना और रोटिया मैं बड़ी वाली दीदी के या गाउ से उत कर आया तो बहीं से लिए आया हूँ तो साम का खाना तो है मेरे पास और सुबह को मुझे जल्दी निकलना होगा अस्पिताल के लिए क्योंकि कल ओपरेशन की डेट दे रहे हैं दोक्टरों ने तो मैं जल्दी निकल जाओंगा और अगर कल नहीं हो पाया तो फिर मैं नेक्स डेन निकरूंगा तो चली दूस तो फिर में ने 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 बलोग में बाइ